Now we are discussing key areas of equality, मतलब हमें Equality लानी कहाँ है। तो सबसे पहले हमें अपने रोल्स को डिफाइन करना है। जेंडर हमारे यहाँ एक बड़ा इस तरह का यानी फैक्टर है जहाँ हमें अपने बच्चों और बच्चियों में Equality लानी है। ठीक है, Equality का मतलब ये नहीं है कि हम उनकी ज़ात को या उनके जेंडर को डिनाई कर रहे हैं, क्योंकि आप देखिए कि ट्वेंटियथ सेंचुरी से कबल बहुत सी ऐसी चीज़ें थीं जो स्टीरियोटिपिकली रिवाज पा गई दुनिया के अंदर और लोगों के तखय्युल जो थे वो एक शक्ल इख्तियार कर गए जिसका बड़ा नुकसान मुआशरे को था। जैसे care for their family and raise children, कुछ डिमार्केशन कर ली गई ना, कुछ इस तरह की चीज़ें कर ली गई कि फैमिलीज़ जो हैं वो उसमें जो ख़वातीन का किरदार है वो सिर्फ फैमिली को रेज़ करना है, इसके अलावा वो मुआशरे में कोई किरदार अदा नहीं कर सकती। और फिर ये कि जो मेल हैं वो मेंटली स्ट्रॉन्गर हैं और वो ज़्यादा घर से बाहर जाके काम करेंगे और इस तरह से उनको ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ दी गई। फिर ये कि विमेन जो हैं वो इमोशनल हैं, वो जज्बाती हैं, इसलिए उनको कोई भी बड़ा मामला तय करने के लिए नहीं कहा जा सकता या वो मुख्तलिफ़ मसाइल को हल नहीं कर सकती, वो घबरा जाएंगी। Then have less decision power, ख़वातीन जो हैं उनकी कुव्वत फ़ैसला भी कम है। और फिर ये कि सिचुएशन, अब यही मैं अर्ज़ कर रही हूँ कि ऐसे बहुत से स्टीरियोटिपिकल थॉट्स हैं, ये तो चंद एक हैं और ये आप देखिए कि ये इंटरनेशनल लेवल के हैं, मतलब पूरी दुनिया में ये चीज़ें थीं ट्वेंटियथ सेंचुरी से पहले। इसमें से बहुत सी चीज़ें हम ये नहीं कह सकते कि हर चीज़ नेगेटिव है, कुछ बायोलॉजिकली फिज़िकली कुछ ना कुछ चीज़ें दुरुस्त भी होंगी, लेकिन उनको स्टीरियोटिपिकली देखना और फिर उनको उसी तरह as it is without evidence implement करते जाना ही दरअसल बुराई है। अब ट्वेंटियथ सेंचुरी में इन रवैयों में चेंजेस आई, क्या कि there are individual differences, there are exemptions. मतलब ये भी तो देखिए ना कि ख़वातीन जो हैं वो वाकई फैमिली को रियर करना उनका फ़र्ज़ है, लेकिन जहाँ कहीं अगर मर्द हज़रात को ज़रूरत पड़ जाए तो ऐसी भी कोई बात नहीं। जैसे उनका खाना पकाना ख़वातीन का काम है, तो अगर मर्दों को खाना पकाना पड़ जाए तो इसमें कोई बुराई की बात नहीं। और अगर औरतें कोई ऑफिस जॉब कर सकती हैं या वो डॉक्टर बन सकती हैं या इंजीनियर बन सकती हैं तो इसमें भी बुराई की कोई बात नहीं। ऐसे बहुत से प्रोफेशंस थे जिनके बारे में और तो और हमारे मुल्क के अंदर था कि ये पेशा या ये शोबा बच्चियां नहीं अपना सकती, ऐसा अब वो चीज़ें नहीं हैं, हर पेशे में हर शोबे में बच्चियां आ रही हैं। फिर ये था कि अब देखिए अभी तक भी कई इलाके ऐसे हैं जिनमें ये सोच है कि बच्चियों के लिए तालीम नहीं होनी चाहिए, बच्चों के लिए होनी चाहिए। तभी तो हमारा लिटरेसी रेट जो है वो हमारे सार्क ममालिक में भी हमसे कम है, सबसे कम है। तो ऐसी सूरत में आप देखिए कि ये जो स्टीरियोटिपिकल थॉट्स हैं इनमें से निकलना है। बाकी दुनिया तो काफ़ी हद तक इसमें से जो डेवलप्ड कंट्रीज़ थे वो अपनी सोच को आगे ले गए।
उन्होंने असल में जैसे हम कहते हैं ना मुकाबले की दौड़ है, मर्द हों ख़वातीन हों, बच्चे हों बच्चियां हों, जो जो कुछ कर सकता है उसको करने की उसको आज़ादी दी। देखिए किसी को मजबूर नहीं किया जाता कि भाई जो ख़वातीन हैं वो बच्चों को बच्चों को परवरिश ना करें या उनको रेयर ना करें, रेज़ ना करें, ऐसा नहीं है। बल्कि ये है कि जो अपनी सिचुएशन और हालात के मुताबिक जो कर सकता है उसको करने दिया जाए और उसको बिला वजह मना नहीं किया जाए। तो ये सोच थोड़ी तब्दील हुई। फिर हम कहते हैं कि एक ये था कि डिफरेंस क्या होता है और आ, मुकाबला क्या होता है। देखिए मेल और फीमेल के अंदर हमेशा से बहस चली आ रही है कौन सा जेंडर बेहतर है। तो देखिए बेहतर की बात नहीं है, असल बात है डिफरेंस की। अब मर्द हजरात को अल्लाह ताला ने बायोलॉजिकली मुख्तलिफ बनाया है तो ख़वातीन को बायोलॉजिकली मुख्तलिफ बनाया है, बच्चों को अलग बच्चियों को अलग। जैसे मैंने अर्ज़ किया कि ग्रोथ के अंदर काफ़ी काफ़ी डिफरेंसेस हैं। बच्चे छोटे लड़के जब पैदा होते हैं तो बच्चियों के मुकाबले में कमज़ोर होते हैं और वुलनरेबल ज़्यादा होते हैं कि उनको कोई बीमारी चिमटे या उनकी डेथ हो जाए। बच्चियाँ उनकी निस्बत ज़्यादा सर्वाइव करती हैं। अब आने वाले दिनों में बच्चियों की ग्रोथ बच्चों के मुकाबले में तेज़ी से होती है, कॉग्निटिव ग्रोथ भी उनकी तेज़ी से होती है और फिज़िकल ग्रोथ भी उनकी तेज़ी से होती है और बच्चे थोड़ा पीछे रहते हैं। लेकिन जब वो एडोलेसेंस की एज में पहुंचते हैं तो बच्चियां जो हैं उनकी ग्रोथ रुकने शुरू हो जाती है, कम हो जाती है और लड़कों की ज़्यादा हो जाती है। हम समझने की कोशिश कर रहे हैं कि देयर आर डिफरेंसेस, लेकिन आप you can't compare apples and oranges. अलग अलग चीज़ों को मुकाबला करके किसी को बेहतर या किसी को कमतर साबित करने की ज़रूरत नहीं है। हर कोई अपने फ़ेल से, अपने एक्शन से, अपनी मेहनत से बेहतर या कमतर हो सकता है। जैसे हमारे मज़हब में भी है कि अल्लाह के यहाँ सिर्फ तकवे की बुनियाद पर लोगों की कैटेगरी की जाएगी, रैंकिंग की जाएगी, ऐसा ही है ना। तो अब इसमें भी यह है कि दुनिया के अंदर चाह चाहे वो ख़वातीन हों चाहे मर्द हों, बेहतर वही है जो रिस्पॉ अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाता है और बेहतर से बेहतर मुआशरे का अच्छा से अच्छा रुकन बनता है। तो हमें क्या करना है, हमें बेहतरी की दौड़ नहीं लड़नी कि कौन सा जेंडर दूसरे से बेहतर है। हर किसी की अपनी ज़िम्मेदारियां हैं। अगर मर्द घरों के लिए काम करते हैं, कमाते हैं और ख़वातीन जो हैं वो फैमिली का ध्यान करती हैं, तो ये उनके अलग अलग जूरिस्डिक्शंस हैं और दे कैन चेंज इट. अब कहीं उनको कोई प्रायोरिटी नज़र आती है तो वो उनको एक्सचेंज भी कर सकते हैं, क्योंकि वक्त के साथ साथ सिचुएशंस बदलती हैं, बहुत सी वॉर्स हुई हैं, जंगें हुई हैं और दुनिया के अंदर जो इकोनॉमिक रेवोल्यूशन आया, फिर टेक्नोलॉजी रेवोल्यूशन आया, तो बहुत सी अकदार और चीज़ें एकदम से चेंज हुई, तो रोल्स भी चेंज हुए। अब हमें ये कहना है कि छोटे बच्चों को शुरू से ही हमें किसी एहसास कमतरी या बरतरी दोनों में मुब्तला नहीं करना, बल्कि उनको बताना है कि उनकी अपनी सलाहियतें हैं और वो उसको बरूए कार लाएँ, जो वो करना चाहते हैं वो एक तहज़ीब के दायरे के अंदर रहते हुए उसको मुकम्मल करें।